आज हम सुपर क्लास स्पीसीज की क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे। सुपर क्लास स्पीसीज को तीन क्लास में बाटा गया है। क्लास प्लेकोडर्माई, कॉंट्रिकाइथीज, एन ऑस्टिकाइथीज। प्लेकोडर्माई जो है वो एक्स्टिंट क्लास है। इनने जो fishes पाई जाती थी उसमें heavey आर्मर हुआ करता था और powerful jaws होते थी Chondricoites कि जो fishes है उनमें endoskeleton cartilaginos होता है Chondrioze का मतलब होता है cartilage और itease मतलब होता है Fish इसे Illesmobranchi भी कहते हैं क्योंखी इसके sorgen दर plate-like gills होते हैं कि थर्ड लास्टे फिश री से ऑस्टीकाईथीज और ऊस्टियों का मतलब होता है वह इंद उसकेलेटिन वोणी पिया जाता है कॉन्ट्री स्बाइथीज और ऊस्टिकाईथीज रहे इनके कुछ चेल क्यर्श इकेल्यश होते हैं समय कोंट्री काइथी जो है उसमें जो फिशेज आती हैं उन सिअने उनमें वह Mauraλι होती है कि ए जब कि ओस्टिकाइथी जो फिश्च्छ घोती है वो मरायन में भी हो सकती है फ्रेश वाट फोर्म्स भी हो सकती है दूसरा इंपॉर्टन्ट क यरेक्टर जो के बेढ़ है। रुपन इस फिश्चर eh वो प्लैकॉइड होते हैं, जबकि ओस्टिक आइथीज में जो स्केल्स होते हैं, वो गैनॉइड हो सकते हैं, साइकलॉइड हो सकते हैं, टीनॉइड हो सकते हैं, पर प्लैकॉइड नहीं पाई जाते हैं, इसके अंदर, माउथ की पुजीशन कॉंट्रिक आइथीज में तिस्टिंग्विश करता है वो है कि उनकी कॉडल फिन जो होती है वो डिफरेंट होती है कॉंटी काइथी की जो फिश उती है उनकी कॉडल फिन हेट्रो चरकल टाइब की होती है means the caudal lobes are not equal एक बड़ा होता है और एक छोटा होता है जबकि जो फिश उती है उनके उनका जो caudal fin होती है वो homo circle होती है मतलब कि डौनों जो lobes होते है caudal fin के वो बराबर होते हैं इकुल होते हैं तो ये कुछ distinguishing characters हैं जो कॉंट्री काइथीज और ऑस्टी काइथीज में आप डेख सकते हैं अब हम पढ़ेंगे कि क्लास कॉंट्री काइथीज जो है उसमें क्या अंतर होता है क्या classes है उसकी तो क्लास कॉंट्री काइथीज जो है उसकी दो सब classes है एक है सेले चाई और दूसरी है होलो सिफिलाई सेले चाई जो होती है उसमें मल्टिपल गिल स्लिट्स होते हैं जबक एकि होडोसिफलाइ में कोई spyrical नहीं पाय जाता है सबक्लास हिले चाहिए के दो ओर्डर्स है स्क्वैलिफर्म और रेजीफर्म दौनों में जो डिफ्रेंस है वो ही है कि स्क्वैलिफर्म में जो बॉड़ी होती स्पिंडल के आकार की है जबकि regiforms में depressed और dorsal ventrally flattened होती है Squally forms में gills, जो gillslits होती है, 5 to 7 pairs होती है जबकि regiforms में 5 pairs होती है, ventral होती है जबकि squally forms में ये gillslits lateral position में होती है Pactoral fin, जो है, वो moderate size का होता है Squally forms में जबकि regiforms में जो pictorial fin होता है वो enlarged होता है और head और body के size पे ये fused होता है Squaliforms में spiracles छोटे होते हैं जबकि regiforms में spiracles बहुत बड़े होते हैं और highly functional होते हैं example Squaliforms का है Squaliodon, Hammer-Edit, Shark जिसे Sphirna कहते हैं zebra shark Regiforms की example है Skate, Raja Jisoo कहते हैं Stinging Ray, Trigon, Electric Ray, Torpedo, Sawfish, Pristice अब हम आगे इसमें Ostechitis के बारे में हम पढ़ेंगे Ostechitis, Class Ostechitis की दो सब-classes है Sarcopines Terrigiae और Actinop tedrigiae Sarcopines Terrigiae फже fleshy finned fishes होती हैं Sarcopines Terrigiae फ्लषी finned fishes होती हैं gest place such guys the finces benze, the leg-like such day, fleshy tiny and предly जब कि एक्टीनो तरीजाई में जो फिन होते हैं लोग पशल भी टो तुम होते हैं जब कि एक्टीनो तरीजाई में एक दॉर्सल » ॰ूइइंडेट में एक डॉर्सल फिन होता है और क smile तो सारको टेरीजाई को लोब्ट फिन फिश या फ्लेशी फिन फिशlando किते हैं इस अको आक्टिनी टेरीजाई को रे फिन्ट फिश नोगों चाहा जाता है सर्को zeggen सब फिन कर दो तरि संब सब प्रेस के दौ अबर्ड है र什么 तरिजाई और स्रेस को डिपन धनली है लोबेट पेषिया निए पतेजिए CZS इस के छेलाइ सबस औरत्स अमिघब। जब कि बदर चिक हैं जब्हक्स में खाहितम मेermीक। प्रमेगजिले मुखेव हैं प्रेजिया मेरकद जाए सब्सक्राइब नहीं पार सकती है और बहार भी भीए कर सकती है तो example across pterygai का latim area है और dipnoeic example जैसे protoopterius है, lepido siren है यह इसके examples हैं आगे हम देखेंगे सब-class actinopterygai, subclass actinopterygai जो है तीन सुपर-order है, Contros T, Hollos T and Teleosity तीनों में क्या डिफरेंस है यह देखी Contros T में माउथ बढ़ा होता है Hollos T में माउथ छोटा होता है Teleosity में माउथ ओपनिंग बहुत ही चोटी और टर्मिनल होती है Contros T में scales ganoid होते हैं Hollos T में ganoid या cycloid होते हैं Teleosity में cycloid या tenoid scales होते हैं Contros T को primitive rafin fish कहते हैं, Holos T को intermediate rafin fish कहते हैं, जबकि Teliosti को modern rafin fish कहा जाता है. Contros T जो है उसके दो ओर्डर्स होएं, Polypteryiforms और S.E.Pensaryiforms. Polypteryiforms का example है Polypterus, S.E.Pensaryiforms का example है S.E.Pensar. Holos T के दो ओर्डर्स हैं, E.Pensaryiforms और S.E.Pensaryiforms का example है Amia, वो S.E.Pensaryiforms का example है Lepidosteus. हागे हम इसमें देखेंगे Teliosti, Superorder Teliosti. Superorder Teliosti, जो है उसके बहुत सारे orders हैं इसके अंदर, जो हम देखेंगे तो इसके अंदर जो ओर्डर्स हैं वो है नमबर वन ओर्डर क्लूपी फॉर्म्स का जो एक्जाम्पल है वो साल्मन है, एट्लांटिक सामन है, साडीनॉप्स है, पैसिफिक सार्डाइन, इनने कहतने क्लूपिया है, नोटॉप्टेरिस है, स्कोपली फॉर्म्स, सेकिंड ओर्डर है, डीप सी फॉर्म्स है, फॉस्फरेंस सिंट और्गन्स पाए जाते हैं बड़ा माउथ होता है इनक बलेगो है, यह इसमें पाए जाते हैं, नेक्स्ट और इस अंगुली फॉर्म्स, एंगुला इल्स पाए जाती है, फ्रेश वाटर इल्स, मॉराइन एल्स, बिलोनी फॉर्म्स, बिलोनी फॉर्म्स में एग्जोसीटिस आती है, पेक्टोरल फिन बड़ी, सी पेक्टोरल फि इसका एक्जманम्पल है एक्षॉम एक्षा एक्षा था है पता है। और जो है भुयेज वधी छैन्ना कि हजाता है। था है कि पघसा स्पगिऑ तरिके में होता है। ओर है दो को खाएड की आएवा चैन्ना को तेमक्षा में काँता है। तो Snake Harried Fish, Simbranchy forms, Eel-like body, Snake-like body, Simbrancus, यह Eels हैं एक प्रकार की, यह इसका है, Example, Mastak Ambali forms, Eel-like body होती है, इन में tubular tentacles, nostrils पर पाये जाते हैं, Mastak Ambalis example है, Order 10, Percy forms, Percy forms में आप देखिए एनाबास, यह क्लाइंबिंग पर्चे जाती हैं इसके अंदर, Order 11, Scopani forms, Enlarged Head, Pectoral Fins, Tyreos, Scorpion Fish, इसके एक्जेमपल है, Pluronectis forms, Bottom Dwellers, यह flat body है, Body एक साइड पर flat होती है, इसके लाइज लाइज उन वन साइड, Asymmetrical Head होता है, इनके इनके इनाद, Flat Fishes इनको कहा जाता है, Cyneptura, Pluronectis इसका एक्जेमपल है, फिर इसका next order है, Echiniforms, में जो पहला डॉर्सल फिन होता है, वो एक डिस्क बना लेता है, एक डिस्क बना लेता है, एक डिस्क बना लेता है, यह इसके करेक्टरिस्टिक फीचर है, और Echinese, Rimora, यह सकर फिशे, इसके एक्जेमपल है, order 14 है, Tetraodontiforms, यह Tetraodontiforms में जो फिशे आती है, उनमें जो स्केल्स होते हैं, वो स्केल्स होते हैं, यह पानी पीकर बॉडी स्वेल कर लेती हैं, फुला लेती हैं, और जो माउत होता है, उनका बीक जैसा, चौँच जैसा दिखाई देता है, पॉर्क्यूपाइन फिश दैयो डॉड़ॉण इसमें आती है, ग्लो फिश आती है, ट्रंक फिश आती है, और 15 है, lophyforms में जो होता है, उसमें क्या होता है पहली कुछ जो डॉर्सल फिंस होती है वो स्पाइन्स में मॉडिफाय हो जाती है बल्ब लाइक हेड के ऊपर प्रेजन्ट होती है और वो फॉस्फिरिसंट या लुमिनिसंट ओर्गन्स होते हैं माउथ के ऊपर यह रहती है बड़ा समुह होता है तो यह चमकती है तो दूसरी फिश इसकी तरफ अट्रेक्ट होती है और यह इसको खा सकती है इस प्रकार से यह बल्योर करती है एंटेनियरियस या एंगलर फिश यह लोफियस का एक्जैम्पल है